आज तक इनका नाम वसीम रिजवी था, आज के बाद इनका नाम जीतेंद्र नारायन सिंग्तियागी होगा कि वसीम भाई इसके बाद हमारे होंगे, हमारा समाज वसीम भाई का हमेशा स्वागत करेगा, सब्टकार करेगा मेरे पता के तीन बेटे नधिया और आज के बाद मेरे पता के दो बारा से दो बेटे होंगे पलपल नियूज के निस रूम से बड़े खबर हम लोगों के सामने आ रही है अब नहीं रहे जी हां जादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है और नहीं कमेंट बॉक्स में अपना घ्यान बकारने की ज़रूरत है वसीम रिजवी अब वसीम रिजवी नहीं रह गई हैं वो बन गए हैं जितेंद्र नरायन त्यागी जी हाँ वसी मृद्वी ने हिंदू धर्म अपना लिया है और अपनाया भी उनके संरक्षन में हैं जिन्हें उन्होंने अपना नया बाप बनाया है जी हाँ नरसिंगा अरंग की संरक्षन में जाकर के हिंदू बन चुके हैं वसीम रिजवी जिसकी सोशल मीडिया पर तस्वीरे भी वाइरल हो रही है और मुसलिम धर्म को छोड़ करके अब हिंदू धर्म अपना लिया है क्योंकि इनसान अपने कुकर्वों को छपाने के लिए अपनी मकारियों को छुपाने के लिए कितना हद तक नीचे जा सकता है अगर किसी को देखा जा सकता है तो वो वसीम रिजवी को देख सकता है जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुई और हर कोई जो है वसीम रिजवी के इस फैसले का समर्थन भी कर रहा है क्योंकि मुस्लिम समुदाय में रहे करके मुस्लिम समुदाय को जो आए दिन गाली देने का काम वसीम रिजवी दुआरा किया जा रहा था वो चेहरा किसी से चिपा हुआ नहीं है और इस पर सबसे वड़ी बात मीडिया कवरेज करता हुआ दिखाए दिया यह वही मीडिया है जो जबरन धर्मांतरन के नाम पर अपनी चाती पीटता रहता है यहां वसीम रिजवी ने धर्म बदल लिया है अपना नया बात नरसिंगानन को बना लिया है जिसकी तस्वीरे सामने आई है और वीडियो भी सोशल मीडिया पर जारी किया गया है इस वीडियो को भी आपके सामने रखूंगा पर उससे पहले एक अपील अगर यह वीडियो आप यूट्यूग पर देख रहे हैं तो यूट्यूग पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा बैल आइकॉन दबाईए ताकि नए वीडियो की अपडेट आप लोगों के साथ साजा की जा सके और अगर यह वीडियो फेस्बुक इंस्टा ट्विटर पर देख रहे हैं तो इंस्टा ट्विटर पर हमें फॉलो कीजिए और फेस्बुक के पेज को लाइक करना ना भूलिएगा वसीम रिजवी नहीं रही जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया वो जितेंद्र नारायन त्यागी बन गए है उन्होंने अपना धर्म जो है वो बदर लिया है क्या कुछ वीडियो में कहा गया है पहले उस वीडियो पर नजर डाल लेते हैं आज तक इनका नाम वसीम रिजवी था आज के बाद इनका नाम जीतेंद्र नारायन सिंग त्यागी होगा त्यागी इसने नहीं कि किसी विसेद वरादरी से वसीम भाई को कोई लगाव है अब से जीतेंद्र भाई को कोई लगाव है असल में जो हिंदू बनता है मुसल्मान उसे मौलाना और मौलवी बरगलाते हैं कि तुम्हें वहाँ इज्यत नहीं मिलेगी, सम्मान नहीं मिलेगा क्योंकि तुम किसी जाती में नहीं होगे तो केवाल इसलिए मैंने त्यागी समाज के सब लोगों को यहां बुलाया हमारे अद्यक्जी हैं और भी सारे त्यागी समाज के लोग हैं उन्होंने सर्व सम्मती से यह कहा कि वसीम भाई इसके बाद हमारे होंगे हमारा समाज वसीम भाई का हमेशा स्वागत करेगा, सब्सकार करेगा मेरे पिता के तीन बेटे, दो बेटे थे एक ने संज्या सुरेलिया के वल एक बेटा रह गया था आज के बाद मेरे पिता के दो बारा से दो बेटे होंगे चितेंडर नारायन सिंग त्यागी जी इस त्यागी समाज में मेरे पिता के बेटे के रूप में पहचा ले जाएगे सरस्acz का । सनदर्म की सबसे बड़ी बात है कि सनातर दरम बादाओं में नहीं बागता वसीम भाई कोबने एक वर मने day किसी बाते रखिए एक हुआ है एक तो कभी भी वसीम भाई कौमान्स नहीं खाएं गे जीतेंग्र warain सिंत्यागी के रुपे ये कभी भी कौमान से नहीं खा सकते एक दुनिया में जो इन से या इनके परिवार से या इनके समुदाय से बैरभाव नहीं रखता ये उससे कभी बैरभाव नहीं रखेंगे ठीके ना दो और एक ओम नमे सिवायका जदा कदा जमीने समय मिले तो ओम क्योंकि मिश्दा करने प्यberswal करेंगे लेकिन यदि akkar कुछ नुक्सान कौप जाया हम a दोस्तों आपने नरसिंगा नन को चुना जिन्हों ने वसीम रिजवी को धर्म बदलवाया है डासना मंदिर में जाकर के वसीम रिजवी जो हैं वो हिंदू बन गए और खुल करके यह एलान पहले ही कर दिया गया था कि आज वो हिंदू बन जाएंगे मुस्लिम धर्म को होगा कि वसीम रिजवी ने ना कि धर्म बदला है बलकि अपना बाप भी बदल लिया है और क्या कुछ नरसिंगा अनन्द ने कहा उन शब्दों को मैंदारौना नहीं चाहूँगा क्या कहा आप लोग सुन चुके हैं और क्यों वसीम रिजवी ने इस पूरी घटना को घपला वसीम रिजवी ने किया है इन तमाम चीजों पर बात की जाएगी जो उनके काले कुकर्म हैं उसे आपके सामने रखूँगा और आखिरकार इसके बात क्या होना चाहिए इस चीजों को भी आपके सामने रखने जा रहा हूँ पहले आपको बता दें कि उत्तर प्रद त्यागी हो गया है हिंदू धर्म अपनाने के बाद उन्होंने कहा कि जब मुझे इसलाम से निकाल दिया गया तो मेरी मर्जी है कि मैं कौन सा धर्म सोईकार करूं सनातन धर्म दुनिया का सबसे पहला धर्म है जितनी उसमें अच्छाईयां पाई जाती हैं और किसी धर्म म ने क्यों इसलाम धर्म छोड़ दिया आपको बता दें कि उत्तर परदेश में योगी सरकार के सक्ता में आने के बाद से वसीम रिजवी लगातार चर्चा का केंद्र बने हुए थे उन्होंने देश की नौ मस्जिदों को हिंदू को सौब दिये जाने की बात उठाई थी की धर्ती पर कलंक बताया था मदसों को तालीम को आतंगवास से चुड़ा था कुरान की 26 आयतों को हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी जिसके बाद शिया और सुनी समुदाय के उलिमाओं ने फत्वा देकर उन्हें इसलाम से खारिच कर दि मंदिर में यती नरसिम्हानंद सरस्वती ने हिंदू धर्में शामिल कराया है वसीम रिजवी से जितेंदर नरायन त्यागी अपने माथे पर त्रिपून लगाए गले में भगवा बना बना पहने और अपने हाथ जोड़कर भगवान की पूजा करते नजर आये इस पर हिं सा धर्म सुईकार करूं सनातन धर्म दुनिया का पहला धर्म था जिसमें इतनी अच्छाईया हैं और किसी धर्म में नहीं है इसलाम को हम धर्म ही नहीं समझते और हर जुम्मे की नमाज के बाद हमारा सिरकाटनी के लिए फत्वे दिये जाते थे तो ऐसी परिस्तिती में हम को कोई मुसल्मान कहें इसे हम को खुच शर्म आती थी बता दें के हिंदू धर्म अपनाने वाले वसीम रिजवी का जन्म शिया मुस्लिम परिवार में हुआ था उनके पिता रेलवे के करमचारी थे लेकिन जब रिजवी क्लास 6 की पढ़ाई कर रहे थे तभी उनके वालिद का इंतिकाल हो गया था इसके बाद वसीम रिजवी और उनके भाई वहनों की जिम्मेदारी उनकी मापर आ गई थी वसीम रिजवी अपने भाई वहनों में सबसे बड़े थे और वे बारवी की पढ़ाई के बाद सौदी अरप में एक होटल में नौकरी करने चले गए और पिर बाद में जापान और अमेरिका में एक काम किया पारिवारिक परिस्तियों के कारण वसीम रिजवी लखनओ लोटे और अपना खुद का काम शुरू किया जिसके चलते उनके तमाम लोगों के साथ अच्छे संबंद बने उन्हों नगर निगम का चुनाव लड़ने का फैसला किया यहीं से उनके राजनेतिक करियर के शुरूआत हुई इसके बाद रिजवी शिया मौलाना कलबे जबबात के करीबी बने और शिया वक्त वोड के सदस्य बने रिजवी ने दो शादियां की और दोनों ही लखनओ में हुई रिजवी की पहली पतनी से तीन बच् तीनों ही बच्चों की शादियां हो चुकी हैं साल 2003 में जब यूपी में मुलायम सिंग ग्यादा मुख्य मंत्री बने तो वक्फ मंत्री आजम खान के सिफारिश पर सपा नेता मुक्तार अनीस को शिया सेंट्रिल वक्त बोर्ट का चेर्मेन बनाया लेकिन अनीस के कारेले म में लखनओ के हजरत गंग में एक वक्फ संपत्ती को बेचे जाने का मौलाना कलवे जबबाद ने कड़ा विरोत किया मौलाना ने तल्ख रुख पर मुक्तार को मुक्तार अनीस को बोर्ट के चेर्मेन पत से हटाना पड़ा था इसके बाद मुलायम सिंग यादव से 2014 में मौलाना कलवे जबबाद की सिपारिश पर वशीम रिजवी को शिया वक्फ बोर्ड का चेर्मेन बना दिया गया था ये तस्वीरें और ये सच्चाई सामने आई वसीम रिजवी की जिसके बाद एक कलवे जबबाद और रिजवी के वीच वर्चस्प की जंग चलती र एक बार फिर शिया वक्फ बोर्ड के अध्यक्षपत पर काबिज हो गए तीन साल के बाद 2012 में सत्ता परिवर्तन हुआ और सपासरकार बनने के दो महीने बाद 28 मई को वक्फ बोर्ड को भंग कर दिया गया वसीम रिजवी ने आजम खान से करीवी नाते के चलते साल 2014 में व ब्रश्टा चार के आरोप लगे जिसे लेकर तमाम FIAR दर्ज कराई गई कलबे जबात के प्रभाव में योगी सरकार ने वक्फ संपत्यों पर हुए अवेत कबजे की जाच CBI के हवाले कर दी गई अब ये मामला CBI के हवाले हैं सूबे के 5 जिले में धांदली मामले में वस दर्ज है ऐसे वो अब इसलाम धर्म छोड़कर हिंदू धर्म अपना लिया है और वसीम रिजवी से जितेंद्र नरायंत त्यागी बन गए हैं ये सवाल खड़ा होता है कि इंसान अपने आपको बचाने के लिए कितना हद तक जा सकता है जहां उन्हें धर्म बदल करके हिं क्या वो आरोप अब वापस ले लिए जाएंगे और सवाल ये भी खड़ा होता है कि अभी भी उन्हें पिर से शियावक बोर्ट का चेर्मेन चुना गया था कि अब वसीम रिजवी अपने सारे पदों से हट करके और लोगों को आने का मौका देंगे एक सबसे बड़ा सवा प्रों से आपको रुबरुकर आता रहूंगा दीचे इजासत शुक्रिया